कैसे हो दोस्तों? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल के ऊपर। दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन को यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम में जुड़ना हो तो डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह का लिंक अवेलेबल है, उसके ऊपर क्लिक करते ही आप हमारे साथ जुड़ सकते हो। यहाँ पर जो भी मैं एनालिसिस कर रहा हूँ वही एनालिसिस मैं सिखा भी रहा हूँ ज़ीरो लेवल से, without using any indicator. So उस लेक्चर का, ये कोर्स का डेमो लेक्चर का वीडियो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वो वीडियो भी आप लोग देख सकते हो। काफ़ी सारा नॉलेज आप लोगों को हासिल होगा। सो, हिंडाल्को 469 के आसपास आपने बाइंग किया हुआ है, मतलब यहाँ पर ही बाइंग किया हुआ है। सो, यहाँ पर जिस तरह के चार्ट के स्ट्रक्चर मुझे दिखाई दे रहे हैं, हिंडाल्को में जैसे ही 480 के ऊपर का 480 के ऊपर ये स्टॉक सस्टेन होना चालू करता है, उसके बाद ही हमें अच्छा मूव आता हुआ इस स्टॉक के अंदर दिखाई देगा। एक बार हायर टाइम फ्रेम का चार्ट के स्ट्रक्चर में देख लेता हूँ। सो हायर टाइम फ्रेम पे अभी भी स्ट्रेंथ बरकरार है, कोई भी ऐसी खराबी देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन हाँ, वीकली टाइम फ्रेम पे चार्ट का स्ट्रक्चर थोड़ा बिगड़ा हुआ है, लेकिन मैं स्टॉप लॉस बता रहा हूँ, वो स्टॉप लॉस बहुत ही इंपॉर्टेंट है और 444 का लेवल इस स्टॉक के लिए लक्ष्मण रेखा साबित हो सकता है। 444 का लेवल इस स्टॉक के लिए लक्ष्मण रेखा साबित हो सकता है। सो मैं आपको क्या सजेशन दे रहा हूँ, मैं जो भी लोग थोड़े अग्रेसिव कैटेगरी के लोग हैं उनको क्या करना है, जब तक ये स्टॉक 480, 481 के ऊपर का सस्टेनेबल क्लोजिंग नहीं देता है, कोई भी लॉन्ग पोजीशन नहीं बनानी है। और यहाँ से स्टॉक्स के अंदर फिर से गिरावट हमें देखने को मिलती है, यहाँ से अगर फिर से स्टॉक के अंदर फिर से गिरावट हमें देखने को मिलती है 456, 456 से लेके 447 के बीच में, 440, 456 से लेके 447 के बीच में किसी को भी लॉन्ग पोजीशन बनानी है।
तो ज़रूर से लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं। मैं बहुत ही कंजर्वेटिव स्टॉप लॉस आपको दे रहा हूँ, वो स्टॉप लॉस है आपका four hundred and thirty eight rupees का। Four hundred and thirty eight rupees का क्लोजिंग बेसिस के ऊपर स्टॉप लॉस मेंटेन करना है हिंडाल्को के अंदर। लेकिन जिस तरह से रिजल्ट्स आने के बाद जिस तरह से स्टॉक के अंदर मोमेंटम बढ़ा है, थ्री परसेंट का अपमूव यहाँ पर देखने को मिल रहा है। चांसेस बहुत ही हाई है कि लोअर लेवल आपको देखने को ना मिले और आने वाले दिनों में 480 के ऊपर का कंफर्मेशन आपको दिखाई देगा। सो 480 के ऊपर जैसे ही कंफर्मेशन हमें दिखाई देता है, स्टॉक के अंदर मोमेंटम और जल्दी से बढ़ेगा और स्टॉक्स में हायर लेवल 540, 540 तक के आपको आने वाले दिनों में दिखाई दे सकते हैं। सो रिस्क रिवर्ड रेशियो की अगर मैं बात करूं तो हिंडाल्को के अंदर चार्ट का स्ट्रक्चर अच्छा है, लेकिन वीकली के ऊपर थोड़ा कंजर्वेटिव है, लेकिन स्टॉप लॉस है हमारे पास। सो किसी को भी इतना रिस्क लेना हो तो आप जरूर से रिस्क ले सकते हो।
आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। गाइस, अगर मेरा एडवाइस आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आपका भी कोई क्वेरी है तो लाइव सेशन में आके आप ज़रूर मुझे क्वेश्चन पूछ सकते हो। और सीखिए, सीखने के बाद काम कीजिए। डेम मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए। Good bye friends, take care, bye bye.